हाई फेंट्स आज मैं बनाने वाली हूँ हरी भरी ताजी मटर की कचोरी और इसे बनाना है बहुत ही आसान बस कुछी इंग्रेडियन्स में ये बनके रेडी हो जाता है आज में हमारे घर में कैसे मटर की कचोरी बनता है उसी का रेसी भी आप लोग के साथ स्यार कने वाली तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आटा क्यों रेडी करूंगी तो मैं यहाँ पे मैदे का बना रही हूँ आप लोग चाहे तो मैदा आटा दोनों मिला के बना सकते हैं या फिर खाली यहों का आटा से भी यह बना सकते हैं लेकिन आज मैं बनाने वाली हूँ मैदे से तो करूंगी तीन काफ रिफाइन ओयल आप चाहे तो घी का भी यूज कर सकते ही यहाँ पर लेकिन मैं रिफाइन ओयल से ही इसे मौयन लगाने वाली हूँ अब इसमें एड़ कर देंगे स्वाध अनुसा नमक तो मैं यहाँ पर वान फोटी स्पून नमक का यूज की हूँ अब इसे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर देख सकते हैं यह मौयन बहुत ही अच्छी तरह से लग गया है अब इसे थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी एड़ करके इसका एक नरम सा डो बनाके रेडि कर लूंगी लेकिन यहाँ पर ज्यादा नरम नहीं सानना है जैसे हम लोग रोटी बनाते हैं उसी के हिसाब से इसे भी बनाना है तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके पानी एड़ करके इसमें हम डो रेडी करेंगे नहीं तो यह ज्यादा ही गीला हो जाएगा तो आप देख सकते हैं आटा बिल्कुली बहुत ही अच्छी तरह और पर्फिक्ली हमने रेडी कर लिये हैं अब आता है नेक्स टेप यहां पर हम लिए हैं पांशों ग्राम मटर तो यहां पर ताजे मटर का यूज कर रही हूं तो मटर को मैं अच्छी तरह याव पानी से धोल ली हूं अब हम लेगे एक मीक्सी जार में यह सारे माटर एड़ कर देंगे और इसका एक स्मूद सा पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे तो माटर एड़ करके इसमें थोड़ा सा'm पानी आड़ किये हैं उसके बाद इस तरह से एक स्मूद सा पेस्ट रेडी कर लिए पेस्ट को स्मूधी रखना होगा नहीं तो इसका अगर दानेदार रहेगा तो पूरी अच्छे से नहीं होगा और कचोरी से ये जो मटर है ये निकल आएगा तो अच्छी तरह से ये नहीं बनेगा तो इस तरह से पेस्ट हम रेडी कर लेंगे मटर का उसके बाद रेडी करें तो चलिए अब आते हैं नेक्स टेप पे तो अब हम ले लिए हैं एक कढ़ाई कढ़ाई को बहुत ही अच्छी तरह से गरम कर लेंगे और उसमें हम एड़ करेंगे एक चमच जीरा आधा चुटे चमच सौंफ और आधा चुटे चमच धनिया अब इसे हलका सा हमें ड्राइ र करेंगे तब तक आजाते हैं नेक्स टेप पे फिस से हम ले लेंगे एक कढ़ाई उसमें एड़ करेंगे तीन बड़े चमच सर्शू का तेल और एड़ करेंगे एक आधा चुटे चमच कलोंजी और दो बड़े चमच अद्रक और हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने पहले ही रे चिली पाउडर एड़ कर देंगे थोड़ा सा इसे फ्राइ करेंगे और गैस का फ्लेम इस्ट में रखें नहीं तो यह अद्रक जो है यह जल सकता है और टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा तो चलिए थोड़ा सा इसे हम फ्राइ कर लिए है अब यह जो मटर का पेस्ट हम रेड़ी करके रखे थे वो इसमें एड़ कर देंगे और गैस का फ्लेम लो में ही रखके इसे हम पका लेंगे लेकिन इससे पहले हम स्वाद अनुसा नमक एड़ कर देंगे तो चलिए नमक एड़ कर दिये हैं अब इसे अच्छी तरह से हम थोड़ी देर फ्राइ करेंगे तो इससे हमें तब तक फ्राइ करना है जब तक कि नहीं यह ड्राइ हो जाए लेकिन हां गैस का फ्लेम लो में ही करके करें नहीं तो यह जल सकता है उसका टेस्ट भी खरावा जाएगा तो चलिए तोड़ी देरी से पकाने के बाद हम इसमें आधा चोटी चमच चीनी एड़ क करेंगे जब यह ड्राइ होना सुरू हो जाए तो यहां पर यह बिल्कुल रेटी हो गया है अब गैस आफ करके इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे तो थोड़ी देर बाद मसाला हमारा ठंडा हो गया है अब एक एक करके हम कचोरी को बेल लेंगे तो यहां पर आप द भननों उंगली से पेस करने से ही एकदम कटोरी जैसा हो जाता है इसके अगर इस तeg mét मिल्क की मददद से छोटे छोटे पूरी बना के उसके बाद यह जो मटर की स्टाफिंग है इसे आप भर सकते हैं और इस दरह से इसे मोर सकते हैं तो इस तरह से आप सारे दिश बनाके तो यहां पे हमारा यह जो कचोरी है स्टाफिंग भर के रेडी हो गया है अब इससे है बेलने की बारी तो यहां पे चक्की और बेलन में थोड़ा सा हम रिफाइन ओइल गिरीस कर लेंगे और उसके बाद इसे हम बेल लेंगे तो छोटे छोटे पूरी के सिप में आप इसे बेल सकते हैं इस तरह से हलके हाथों से आप प्रेस करने से ही ये कचोरी जैसा होके ready हो जाएगा फ्रेंड इस तरह से कचोरी एक बर बना के जरूर ट्राइ करें आसा करती हूं पसंद आएगा तो चलिए यहाँ पे कचोरी हमारा ready अब है इसे छानने की बारी तो छानने के लिए यहाँ पे मेरी फाइन ओयल ले ली हूँ और ज्यादा ही ओयल ली हूँ क्योंकि इसे deep fry करना है ओयल को हम बहुत ही अच्छी तरह से करम कर लिये है और उसके बाद गैस का flame medium में रखे हम fry कर लेंगे तो यहाँ पे कचोरी को एक एक करके हम fry कर लेंगे तो कचोरी को तेल में एड़ करने के बाद इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर ले साइड से तो कचोरी जो है यह फूल के बहुत ही अच्छी तरह से पकने ल लाएगा और बहुत यम्मी बहुत ही टेस्टी लागेगा तो दोनों साइड से यह हलका सा कलर चेंज होने तक इसे हम fry करेंगे गैस का flame medium में रखे नहीं तो अंदर से यह कच्चा रह जाएगा तो इस तरह से आप देख सकते हैं कचोरी हमारा बिलकुर रेडी हो गया है तो इससे सबजी के साथ सर्फ कर सकते हैं तो आसा करती हूँ आज का यह कचोरी रेचिपी आप सबको पसंद आया होगा पसंद आया तो वीडियो को लाइक और सेयर करना ना भूले और मेरे चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके जाए थैंक्यू